Hello friends, welcome to study with smartness. I hope कि आप जहां भी होंगे स्वस्थ एवं सुरक्षित होंगे। तो दोस्तों आज हम जेल प्रहरी के previous year question के बारे में बात करेंगे और उनसे रिलेटेड जो एक्स्ट्रा फैक्ट है वो भी मैं आपको बताऊंगा। तो पूरा वीडियो लास्ट तक देखेगा और सभी क्वेश्चंस को ध्यान से देखेगा, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। आपका फर्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या है। यहाँ पर आपसे जो पूछा गया है कि मध्य प्रदेश शासन द्वारा वर्ष खालिस्तान में आपदा प्रबंधन संस्थान यानी कि डीएमआई की स्थापना की गई थी। डिजास्टर मैनेजमेंट इंस्टीट्यूट की स्थापना कब की गई थी आपसे पूछा गया है मध्य प्रदेश में। तो यहाँ पर आपका जो करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर ए है, जो कि है 1987, ठीक है। उन्नीस सौ सतासी में डिजास्टर मैनेजमेंट इंस्टीट्यूट की स्थापना भोपाल नामक शहर में की गई थी, ठीक है, मध्य प्रदेश के भोपाल में उन्नीस सौ सतासी में की गई थी। दोस्तों अगर यहाँ पर हम बात करें कि जो नेशनल लेवल पर है national institute of disaster management, इसकी स्थापना कब की गई थी, तो यह आपका उन्नीस सौ पंचानवे में की थी, की गई थी, ठीक है। मध्य प्रदेश में उन्नीस सौ सतासी में और वहीं पर आपका नेशनल लेवल पर उन्नीस सौ पंचानवे में की गई थी। मध्य प्रदेश में भोपाल में है और आपका जो नेशनल लेवल पर वह है नई दिल्ली में है। तो आप लोग को दोनों याद रखना है। दोस्तों जो आपका national institute of disaster management है उनके वर्तमान के डायरेक्टर हैं जो है उनका नाम है मेजर जनरल मनोज कुमार बिंदल। और दोस्तों जो आपका आपदा प्रबंधन संस्थान है ये आपका गृह मंत्रालय के अंतर्गत आता है। तो ये सारे फैक्ट आप लोग याद रखिएगा। क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट देखते हैं। क्वेश्चन नंबर सेकंड आप लोग का है। क्वेश्चन नंबर सेकंड आप लोग का है कि मध्य प्रदेश के उस शहर का नाम बताइए जहां प्रत्येक वर्ष ध्रुपद समारोह का आयोजन किया जाता है। तो यहाँ पर आप लोग का जो करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी होगा, जो कि है भोपाल, ठीक है। तो भोपाल में ही आपका ध्रुपद समारोह आयोजित किया जाता है। अगर बात करें कि इसकी स्थापना कब हुई थी तो उन्नीस सौ इक्यासी, नाइनटीन एट्टी वन में इसकी स्थापना की गई थी, ठीक है। भोपाल नामक शहर में यह जो आपका ध्रुपद समारोह है मनाया जाता है। दोस्तों अगर बात करें कि भोपाल में और कौन से समारोह मनाए जाते हैं तो आप लोग नाम याद रखिएगा लोकरंग, एग्जाम में पूछा जा सकता है। तो लोकरंग जो समारोह है वह भी आपको भोपाल में ही मनाया जाता है। दोस्तों मध्य प्रदेश के कुछ और समारोह हैं जो कि एग्जाम में पूछे जाते हैं, जैसा कि सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट है मध्य प्रदेश समारोह, ठीक है। तो मध्य प्रदेश समारोह है जो आपको वह कहाँ मनाया जाता है, तो ये आपका दिल्ली मनाया जाता है। जो दूसरा पूछा जाता है वह आपका कालिदास है, तो कालिदास आपका उज्जैन में। तीसरा आपका तानसेन जो कि ग्वालियर में है। और दोस्तों जो इम्पोर्टेंट है वह माखनलाल चतुर्वेदी समारोह, ये कहाँ मनाया जाता है, तो ये आपका खंडवा में मनाया जाता है। तो ये सारे फैक्ट याद रखिएगा, एग्जाम में पूछे जा सकते हैं। क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट देखते हैं। क्वेश्चन आप लोग का थर्ड है। क्वेश्चन नंबर थर्ड आप लोग का है कि रानी विक्टोरिया की स्वर्णिम जयंती मनाने हेतु निर्मित किए गए यूनेस्को के विश्व विरासत स्थल का नाम बताइए। आपसे पूछा गया है कि रानी विक्टोरिया की जो स्वर्णिम जयंती थी उस स्वर्णिम जयंती मनाने के लिए किस जो आपका यूनेस्को का विश्व विरासत स्थल है उसका निर्माण किया गया था? तो यहाँ पर आपका जो करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी होगा, जो कि है छत्रपति शिवाजी महाराज टर्मिनस। ठीक है, ऑप्शन नंबर डी यहाँ पर करेक्ट आंसर होगा। छत्रपति शिवाजी महाराज टर्मिनस का ही निर्माण किया गया था आपका रानी विक्टोरिया की स्वर्णिम जयंती मनाने हेतु। ठीक है, अगर हम बात करें छत्रपति शिवाजी टर्मिनस की, यानी कि सी एस एम टी, तो इसका जो पुराना नाम है इसको हम विक्टोरिया टर्मिनस के नाम से जानते थे, विक्टोरिया टर्मिनस के। ये आपका कहाँ स्थित है? तो ये आपका मुंबई में स्थित है और इसको 2 जुलाई 2004 में, 2 जुलाई 2004 को यूनेस्को विश्व जो आपका वर्ल्ड हेरिटेज साइट है उसमें इसको शामिल किया गया था। ठीक है दोस्तों, यहाँ पर बात आई है यूनेस्को की, तो अगर हम यूनेस्को की बात करें तो इसका जो फुल फॉर्म होता है यूनेस्को का, United Nation United Nations Educational Scientific and Cultural Organisation, इसका फुल फॉर्म होता है यूनेस्को का। ठीक है, और इसका जो हेडक्वार्टर आपका है वह पेरिस फ्रांस में है। पेरिस जो आपका है वह सीन नदी के किनारे स्थित है और इसकी जो स्थापना हुई थी दोस्तों वह आपका 16 नवंबर 1945 को हुई थी, 1945 को हुई थी। ठीक है, और इसमें जो वर्तमान में इसके हेड हैं उनका नाम है आंद्रे अजोले। ठीक है, आंद्रे अजोले इसके हेड हैं, तो आप लोग नाम याद रखिएगा, एग्जाम में पूछा जा सकता है। तो ये सारे फैक्ट आपको इस क्वेश्चन से रिलेटेड याद रखना है। चलिए क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट देखते हैं। क्वेश्चन नंबर फोर्थ आप लोग का है, जो कि है कि आधिकारिक शुभंकर प्राप्त करने वाले भारत के पहले वन जीव रिजर्व का नाम बताइए। तो आपसे पूछा गया है कि जो भारत में पहला वन्यजीव जो आपका रिजर्व है जिसने शुभंकर प्राप्त किया था वह कौन सा था? तो यहाँ पर आपका जो करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी होगा, जो कि है कान्हा टाइगर रिजर्व। ठीक है, ऑप्शन नंबर सी आपका जो है कान्हा टाइगर रिजर्व, इसको ही सबसे पहले शुभंकर प्रदान किया गया था या फिर प्राप्त हुआ था। इसका जो पुराना नाम है इसको हम कान्हा किसली नेशनल पार्क के नाम से भी जानते हैं। ठीक है, इसको 1933 में 1933 में आपका जो है वाइल्ड लाइफ सेंचुरी इसको घोषित किया गया था। इसके बाद इसको 1 जून 1955 को 1 जून 1955 को इसको नेशनल पार्क का दर्जा दिया गया था। ठीक है, और इसको अभी लास्ट में 1973 में इसको टाइगर प्रोजेक्ट में शामिल किया गया था। और दोस्तों यह जो आपका कान्हा टाइगर रिजर्व है यह मध्य प्रदेश के मंडला और बालाघाट जिले में स्थित है, मंडला और बालाघाट जिले में। ठीक है, तो आप लोग को याद रखना है। दोस्तों यहाँ पर अगर बात करें कि जो टाइगर रिजर्व 1973 से शुरू हुआ था तो वह आपका उत्तराखंड के जिम कार्बेट नेशनल पार्क से स्टार्ट हुआ था। ठीक है, और अगर हम बात करें कि जो आपका कान्हा टाइगर रिजर्व है इसको जो शुभंकर प्राप्त हुआ तो इसका शुभंकर क्या है? तो इसका जो शुभंकर है वह आपका भूर सिंह है, भूर सिंह द बारहसिंघा, भूर सिंह। ठीक है, तो आप लोग याद रखिएगा कि जो भूर सिंह है वह आपका शुभंकर है कान्हा किसली नेशनल पार्क का, और यह आपका क्या है, बारहसिंघा है, भूर सिंह एक बारहसिंघा है। तो आप लोग को ये सारे फैक्ट याद रखना है। चलिए क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट देखते हैं। क्वेश्चन नंबर फाइव आप लोग का है कि मजदूरों और गरीब परिवारों के लिए बिजली सब्सिडी देने हेतु मध्य प्रदेश शासन द्वारा 2018 में शुरू की गई योजना का नाम क्या है? तो यहाँ पर आप लोग का जो करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी होगा, जो कि है संबल योजना। ठीक है, तो संबल योजना को ही एक अप्रैल, आप लोग डेट याद रखिएगा, एग्जाम में पूछी जा सकती है, एक अप्रैल उन्नीस सौ आपका है 2018 है। ठीक है, एक अप्रैल 2018 को इसको शुरुआत की गई थी, जो कि मजदूर और गरीब परिवारों की बिजली सब्सिडी हेतु इसको शुरुआत किया गया था मध्य प्रदेश शासन के द्वारा। चलिए क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट देखते हैं। क्वेश्चन नंबर आप लोग का सिक्स है, जो कि है 1931 में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के किस अधिवेशन में मौलिक अधिकारों और राष्ट्रीय आर्थिक कार्यक्रमों के प्रस्तावों को अपनाया गया था? तो यहाँ पर आपका जो करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी होगा, जो कि है कराची अधिवेशन। ठीक है, 1931 में जो आपका कराची अधिवेशन हुआ था, ठीक है, कराची अधिवेशन, इसमें ही आपके मौलिक अधिकारों और राष्ट्रीय राष्ट्रीय आर्थिक कार्यक्रमों के प्रस्ताव जो उसको अपना लिया गया था। दोस्तों आपको याद रखना है कि इससे छः दिन पहले यह जो आपका कराची अधिवेशन हुआ था, आपका 29 मार्च को हुआ था। एग्जाम में पूछा जा सकता है डेट, तो याद रखिएगा 29 मार्च 1931 को यह आपका कराची अधिवेशन हुआ था। इसके छः दिन पहले यानी कि 23 मार्च 1931 को भगत सिंह, राजगुरु और आपका सुखदेव को फांसी दी गई थी। ठीक है, और ये जो आपका कराची अधिवेशन हुआ था, ये गांधी इरविन समझौता में जितने भी जो आपके दिल्ली समझौता जिसको जानते हैं हम लोग, तो गांधी इरविन समझौता में जितने भी समझौते हुए थे उनको स्वीकृति प्रदान करने के लिए आपका जो है कराची अधिवेशन रखा गया था। ठीक है, तो आप लोग को याद रखना है जो गांधी इरविन समझौता हुआ था वह आपका 5 मार्च 1931 को हुआ था। गांधी इरविन समझौता 5 मार्च 1931 को हुआ था, जिसमें गांधी और इरविन के बीच में समझौता किया गया था। ठीक है, तो आप लोग को ये सारे फैक्ट याद रखना है। और जो आपका कराची अधिवेशन है, इसके जो अध्यक्ष चुने गए थे वह आपके वल्लभ भाई पटेल चुने गए थे। तो ये सारे फैक्ट आपके लिए एग्जाम के लिए बहुत इंपॉर्टेंट हैं। चलिए क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट देखते हैं। क्वेश्चन नंबर एट्थ आप लोग का है कि मध्य प्रदेश सरकार द्वारा 2018 में राष्ट्रीय कालिदास सम्मान से किसे सम्मानित किया गया था? तो यहाँ पर आपका जो करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी है, जो कि आपका है अंजोली इला मेनन। ठीक है, ऑप्शन नंबर बी यहाँ पर जो है अंजोली इला मेनन है, जिनको कालिदास सम्मान से सम्मानित किया गया था मध्य प्रदेश सरकार में। दोस्तों इसकी बात की जाए कि इसकी स्थापना कब हुई थी, तो कालिदास सम्मान की जो स्थापना हुई थी वह आपका 1980 में हुई थी, 1980 में इसकी स्थापना की गई थी। सबसे पहले ये जो पुरस्कार है आपका सेम सेम्मनगुड़ी श्रीनिवास अय्यर को दिया गया था, सेम्मनगुड़ी श्रीनिवास अय्यर को दिया गया था और इसकी जो शुरुआत हुई 1980 में हुई थी। यह आपका चार क्षेत्रों में दिया जाता है, एक आपका classical music, classical dance, theatre और आपका प्लास्टिक आर्ट। ये चारों ही जो क्षेत्र हैं आपके, इनमें कालिदास सम्मान प्रदान किया जाता है। तो आप लोग को ये सारे फैक्ट याद रखना है। चलिए क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट देखते हैं।
क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट आप लोग का है कि दिल्ली में स्थित कमल मंदिर या फिर लोटस टेम्पल किस धर्म के अनुयायियों का पवित्र स्थल है? तो यहाँ पर आपका जो करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी है, जो कि है बहाई धर्म, ठीक है। तो बहाई धर्म है जो आपका, यह आपका एक ईरानी धर्म है। तो बहाई धर्म का से संबंधित आपका दिल्ली में जो कमल मंदिर है, असल में क्या है कि जो आपका ये मंदिर है ये एक तरीके से कमल की आकृति नुमा बना हुआ है, ठीक है। तो कमल की आकृति नुमा बना होने की वजह से ही इसको कमल मंदिर कहा जाता है। जो आपका बहाई धर्म है, इसके संस्थापक हैं जो आपके बहाउल्लाह हैं। अगर आपसे पूछा जाता है तो आप लोग याद रखिएगा बहाउल्लाह, ठीक है। बहाउल्लाह जो आपके हैं बहाई धर्म के संस्थापक हैं, तो आप लोग याद रखिएगा। जो आपका कमल मंदिर है, जो आपका लोटस टेम्पल है, यह आपका दिल्ली में स्थित है और इसको 1986 में बनाया गया था, 1986 में इसका निर्माण किया गया था। तो आपको ये सारे फैक्ट याद रखना है। चलिए क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट देखते हैं। तो क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट आप लोग का है कि 2017 में मध्य प्रदेश के किस हिस्से में दुनिया का सबसे पुराना शैवाल जीवाश्म खोजा गया था? तो यहाँ पर आपका जो करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर ए है, जो कि है चित्रकूट, ठीक है। तो मध्य प्रदेश के चित्रकूट में दुनिया का सबसे पुराना शैवाल जीवाश्म खोजा गया था 2017 में। ये आपका प्रीवियस ईयर क्वेश्चन में पूछा गया है, तो आप लोग को इनसे अंदाजा लगाना है कि ऐसे क्वेश्चन में पूछे जा सकते हैं, ठीक है। तो ये आपका करंट से संबंधित एक क्वेश्चन माना गया है। दोस्तों जो आपका चित्रकूट है ये आपका मध्य प्रदेश के सतना वाले जिले में स्थित है, सतना जिले में स्थित है, ठीक है, जो कि एक तीर्थ स्थल भी है। यहाँ पर बहुत सारे फेमस जो मंदिर हैं, भरत मिलाप मंदिर, जानकी कुंड है, रामघाट है और आपका तुलसीदास जी का भी मंदिर यहाँ पर स्थित है। तो आप लोग को याद रखना है कि जो आपका चित्रकूट है ये सतना जिले में है, जो कि एक तीर्थ स्थल है और यहीं पर दुनिया का सबसे पुराना शैवाल जीवाश्म 2017 में खोजा गया था। चलिए क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट देखते हैं। क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट आप लोग का टेन नंबर क्वेश्चन है कि मध्य प्रदेश राज्य में राज्य आनंद संस्थान के समान निकाय के अध्यक्ष कौन हैं? तो यहाँ पर आपका जो करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए होगा, जो कि है राज्य के मुख्यमंत्री, ठीक है। तो मध्य प्रदेश राज्य के राज्य आनंद संस्थान के समान निकाय के अध्यक्ष राज्य के मुख्यमंत्री होते हैं। तो ऑप्शन नंबर ए यहाँ पर करेक्ट आंसर होगा। मध्य प्रदेश के वर्तमान मुख्यमंत्री कौन है? शिवराज सिंह चौहान है, ठीक है। तो आप लोग याद रखिएगा। क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट आप लोग का है, क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट आप लोग का है कि दीप से दीप जले के रचयिता कौन है? दीप से दीप जले के रचयिता कौन है? तो यहाँ पर आपका जो करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी होगा, जो कि है माखनलाल चतुर्वेदी, ठीक है। माखनलाल चतुर्वेदी ने ही जो आपका लिखा है दीप से दीप जले, ये आपके भारतीय कवि हैं और इनसे जो एक एग्जाम में क्वेश्चन बनता है तो इनकी जो एक जो पुस्तक है जिनकी रचना है हिम तरंगणी, ठीक है। तो हिम तरंगणी को आपका माखनलाल चतुर्वेदी ने ही लिखा है, जिनके लिए उनको 1954 में उन्नीस सौ चौवन में साहित्य अकादमी पुरस्कार भी प्रदान किया जा चुका है और इनको उन्नीस सौ तिरसठ में पद्म विभूषण भी प्रदान किया गया था। पद्म भूषण सॉरी पद्म भूषण इनको प्रदान किया गया था, ठीक है। और दोस्तों माखनलाल चतुर्वेदी ने ही दो पत्रिका जारी की थी, एक का नाम था प्रभा और दूसरे का नाम था आपका कर्मवीर। तो आपको ये दोनों ही नाम याद रखने हैं। आपसे एग्जाम में सीधा पूछा जा सकता है कि जो कर्मवीर नामक पत्रिका है या पत्र है, इसका संपादन किसके द्वारा किया गया था, तो माखनलाल चतुर्वेदी के द्वारा किया गया था, ठीक है। तो आपको ये दोनों फैक्ट याद रखने हैं। चलिए क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट देखते हैं। क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट आप लोग का है क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व है कि भारत सरकार और आरबीआई के बीच मौद्रिक नीति ढांचे पर समझौते का निम्नलिखित विकल्पों में से कौन सा एक लक्ष्य है, ठीक है। तो भारत सरकार और आरबीआई के बीच मौद्रिक नीति जो ढांचे पर समझौता होता है उसका एक क्या लक्ष्य होता है। तो यहाँ पर आपका जो करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर ए है, जो कि है मुद्रास्फीति, ठीक है। मुद्रास्फीति है जो आपका करेक्ट आंसर होगा, तो आप लोग याद रखिएगा। क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट आप लोग का है क्वेश्चन नंबर थर्टीन है कि निम्नलिखित में से किसे भारत के मेट्रोमैन के रूप में जाना जाता है। निम्नलिखित में से किसे भारत के मेट्रोमैन के रूप में जाना जाता है। तो यहाँ पर आपका जो करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी होगा, जो कि है श्री ई श्रीधरन, ठीक है। श्री ई ई श्रीधरन है जो आपके, इनको ही भारत में मेट्रोमैन के रूप में जाना जाता है। दोस्तों अगर बात करें कि ये कौन थे, तो उन्नीस सौ पंचानवे से लेकर के आपके 2012 तक, ठीक है, तो दिल्ली जो दिल्ली मेट्रो है उसके निदेशक रह चुके हैं। दिल्ली मेट्रो आपका 2002 में शुरू हुआ था, ठीक है, आप लोग याद रखिएगा दिल्ली मेट्रो जो आपका है वो 2002 में शुरू हुआ था, जिसके निदेशक रहे हैं आपके श्रीधरन रहे हैं। दोस्तों आपको याद रखना है कि जो भारत में सबसे पहले मेट्रो की शुरुआत हुई है वह आपका उन्नीस सौ चौरासी में हुई है, जो कि कोलकाता में पहली बार मेट्रो चली थी, ठीक है। और यदि वर्ल्ड लेवल पर बात करें तो यानी पूरे विश्व, ओवरऑल पूरे विश्व में, तो अठारह सौ तिरसठ में, अठारह सौ तिरसठ में आपका जो सबसे पहले विश्व में चली थी, जो कि लंदन शहर में चली थी, और वहीं पर भारत में चली है उन्नीस सौ चौरासी में चली है, जो कि आपका कोलकाता शहर में चली है, ठीक है। भारत के जो मेट्रोमैन है ई श्रीधरन को कहा जाता है। इनको 2001 में पद्मश्री भी मिला है और इनको 2008 में पद्म विभूषण से भी सम्मानित किया गया था। दोस्तों अगर आपको याद रखना है कि जो भारत में पहली ट्रेन चली थी वह आपका 16 अप्रैल अठारह सौ तिरपन को चली थी मुंबई से थाने, जो कि 34 किलोमीटर चली थी। तो आपको ये सारे फैक्ट याद रखना है। चलिए क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट देखते हैं। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन आप लोग का है कि बैरन द्वीप भारत में एकमात्र सक्रिय ज्वालामुखी है, वह कहाँ पर स्थित है। तो यहाँ पर आपका जो करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी होगा, जो कि है अंडमान और निकोबार द्वीप समूह, ठीक है। तो भारत में ऐसे दो ज्वालामुखी हैं, एक आपका है बैरन द्वीप और दूसरा आपका है नारकोंडम। लेकिन यहाँ पर सक्रिय ज्वालामुखी की बात हुई है तो सक्रिय ज्वालामुखी सिर्फ एक ही है, वह आपका बैरन द्वीप है, जो कि आपका अंडमान निकोबार द्वीप समूह में स्थित है। दोस्तों जो आपका नारकोंडम नारकोंडम ज्वालामुखी है वह भी आपका अंडमान और निकोबार में ही स्थित है, लेकिन जो आपका बैरन द्वीप है वह आपका मध्य अंडमान में स्थित है। कहाँ पर? मध्य अंडमान में। आपसे एग्जाम में पूछा जा सकता है।
ज्वालामुखी आपके वैसे तीन प्रकार के होते हैं, ठीक है। वैसे जो आपका पहला होता है सक्रिय, जिनसे कंटिन्यू वहाँ से धुआं, जलवाष्प, लावा ऐसी जो चीज़ें हैं वहाँ से निकलती रहती हैं। जो दूसरा होता है वह आपका सुसुप्त ज्वालामुखी होता है, ठीक है। तो सुसुप्त ज्वालामुखी में क्या होता है कि वह कुछ टाइम से बंद हो जाता है, वहाँ से कुछ भी लावा ना ही आपका जलवाष्प ऐसे कोई धूल के कारण कुछ भी वहाँ से नहीं निकलता है। लेकिन इसमें ऐसे कुछ आशंका या फिर ऐसी संभावना जताई जाती है कि आने वाले टाइम में इसमें से लावा और आदि जो कण हैं वह निकलने की उम्मीद रहती है, तो उनको सुसुप्त ज्वालामुखी कहा जाता है। जो तीसरे होते हैं वह आपके शांत ज्वालामुखी है होते हैं, जो कि जिनमें कोई आशंका नहीं होती या फिर कोई संभावना नहीं होती है कि इसमें से दोबारा उद्भेदन होगा या फिर इनमें से लावा निकलेगा। तो आप लोग को याद रखना है जो बैरन द्वीप है आपका सक्रिय ज्वालामुखी है, और जो आपका नारकोंडम द्वीप समूह है वह आपका सुसुप्त ज्वालामुखी है, यानी कि जो अभी जिसमें से ऐसी संभावना जताई जा रही है कि उसमें से निकल सकता है। तो आप लोग को याद रखना है। क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट पर चलते हैं। क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट आप लोग का है फिफ्टीन नंबर क्वेश्चन है कि भारत के किस शहर में चार मीनार स्थित है? भारत के किस शहर में चार मीनार स्थित है? तो यहाँ पर आपका जो करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी होगा, जो कि है हैदराबाद, ठीक है। तो चार मीनार है जो आपका हैदराबाद में स्थित है और जो है आपका हैदराबाद है आपका तेलंगाना में स्थित है। आपसे अगर पूछा जाता है कि जो चार मीनार है इसकी स्थापना कब की गई थी, इसका निर्माण कब किया गया था, तो पंद्रह सौ इक्यानवे में, पंद्रह सौ इक्यानवे में इसकी स्थापना की गई थी, इसका निर्माण किया गया था, ठीक है। इसका निर्माण किसने करवाया था? तो मोहम्मद कुली कुतुब शाह ने करवाया था, मोहम्मद कुली कुतुब शाह ने। आपसे सीधा सीधा क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि जो चार मीनार है इसका निर्माण किसके द्वारा करवाया गया था, ठीक है। जो आपका हैदराबाद है दोस्तों ये आपका मूसी नदी के किनारे स्थित है, ठीक है, आप लोग याद रखिएगा। क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट पर चलते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन आप लोग का है कि निम्नलिखित में से किस संस्थान ने मध्य प्रदेश में भारत के प्रथम एकीकृत नियंत्रण और कमान केंद्र का शुभारंभ किया? तो यहाँ पर आपका जो करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी होगा, जो कि है Bhopal smart city development corporation limited, ठीक है। भोपाल स्मार्ट सिटी कॉरपोरेशन जो आपका लिमिटेड है, इसने ही मध्य प्रदेश में भारत के प्रथम एकीकृत नियंत्रण और कमान केंद्र का शुभारंभ किया था, तो आप लोग याद रखिएगा। क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट आप लोग का है क्वेश्चन नंबर सेवनटीन आप लोग का है, जो कि है बाण सागर बांध परियोजना निम्नलिखित में से कौन सा राज्य संयुक्त उद्यम नहीं है? यहाँ पर आपसे ये पूछा गया है कि जो बाण सागर बांध परियोजना है उससे कौन सा जो राज्य है वह संबंधित नहीं है। तो यहाँ पर आपका जो करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर जो आपका है ए होगा, जो कि छत्तीसगढ़ है, ठीक है। तो जो आपका बाण सागर बांध परियोजना है वह आपका मध्य प्रदेश, बिहार और उत्तर प्रदेश से संबंधित है, जबकि छत्तीसगढ़ से संबंधित नहीं है, ठीक है। तो आप लोग को याद रखना है जो बाण सागर बांध परियोजना है ये आपका रीवा वाले जिले में स्थित है, रीवा शहडोल के जो मार्ग है वहाँ पर स्थित है मध्य प्रदेश में, और ये आपका सोन नदी में स्थित है।
सोन नदी में स्थित है। यह आपका सड़सठ मीटर ऊंचा बांध है। आपसे अगर हाइट पूछा जाता है तो 67 मीटर यह ऊंचा बांध है। 1978 में, 1978 में बाणसागर बांध परियोजना की जो आपकी आधारशिला रखी थी वह आपका तत्कालीन जो प्रधानमंत्री थे मोरारजी देसाई, जिसको हम grand old man of India के नाम से जानते हैं, तो मोरारजी देसाई के द्वारा इसकी आधारशिला रखी गई थी 1978 में। और 2006 में 2006 में अटल बिहारी वाजपेयी जो कि तत्कालीन प्रधानमंत्री रहे हैं, तो अटल बिहारी वाजपेयी ने इनको जो बाणसागर बांध परियोजना इसको राष्ट्र को समर्पित किया था। तो आप लोग को ये सारे फैक्ट याद रखना है। चलिए क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट पर चलते हैं। तो क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट आप लोग का है कि पश्चिम बंगाल में हावड़ा ब्रिज किस नदी पर बनाया गया है। तो यहाँ पर आपका जो करेक्ट आंसर होगा, पश्चिम बंगाल में जो आपका हावड़ा ब्रिज बनाया गया है वह आपका हुगली नदी में बनाया गया है। ठीक है, हुगली नदी के ऊपर यह बनाया गया है पश्चिम बंगाल में। दोस्तों जो आपका हावड़ा ब्रिज है यह आपका कोलकाता और आपका हावड़ा ये दोनों शहर को अलग करने का काम करता है या फिर जोड़ने का काम कर सकता है, आप यह कह सकते हैं। एक साइड आपका हावड़ा है और दूसरा साइड कोलकाता है, तो इनके बीच में ही आपका जो है ये आपका ब्रिज स्थित है। ठीक है, हुगली नदी पर स्थित है। इसका जो आपका ऑफिशियल नाम रखा गया था 14 जून, आपसे यदि पूछा जा सकता है कि इसका ऑफिशियल नाम क्या है तो आप लोग याद रखिएगा 14 जून 1965 को इसका ऑफिशियल नाम रखा गया है रविंद्र सेतु। क्या नाम इसका? इसको फिलहाल हम अभी हावड़ा ब्रिज के नाम से ही जानते हैं, इसका लेकिन इसका जो ऑफिशियल नाम है वह आपका रविंद्र सेतु है। रविंद्र सेतु जो आपका रविंद्रनाथ टैगोर जी के नाम पर रखा गया है। रविंद्रनाथ टैगोर जी को उनकी जो गीतांजलि थी उसके लिए सबसे पहली बार नोबेल पुरस्कार प्रदान किया गया था 1913 में, तो आप लोग याद रखिएगा। यह जो आपका ब्रिज है इसकी शुरुआत हुई है 3 फरवरी 1943 को। 3 फरवरी 1943 को रविंद्र सेतु कहें या फिर आप हावड़ा ब्रिज कहें, इसकी शुरुआत की गई थी। ठीक है, तो आप लोग को ये सारे फैक्ट याद रखना है। चलिए क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट पर चलते हैं। क्वेश्चन नंबर 19 आप लोग का है कि स्मार्ट सिटी मिशन SCM को किस वर्ष शुरू किया गया था? स्मार्ट सिटी मिशन को किस वर्ष शुरू किया गया था? तो यहाँ पर आपका जो करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए होगा, जो कि है 2015 में। ठीक है, तो 2015 में इसको प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी के द्वारा इसकी शुरुआत की गई थी। और यह आपका जो आता है ministry of housing and urban affairs के अंतर्गत इसकी शुरुआत की गई थी। यानी कि जो आपका प्रोजेक्ट है स्मार्ट सिटी मिशन है, ये आपका शहरी विकास मंत्रालय भारत सरकार के द्वारा यह आपका इसकी जो शुरुआत की गई थी। ठीक है, हरदीप सिंह पुरी के द्वारा अभी जो वर्तमान इसकी जो स्वतंत्र प्रभार इसका संभाल रहे हैं उनका नाम है हरदीप सिंह पुरी।
नाम अगर आपसे पूछा जा सकता है कि जो आपका शहरी विकास मंत्रालय है इसका स्वतंत्र प्रभार किसके द्वारा अभी संभाला जा रहा है, तो हरदीप सिंह पुरी जी के द्वारा। इसका जो मुख्यालय है नई दिल्ली में स्थित है। आप लोग को याद रखना है जो आपका शहरी विकास मंत्रालय है इसकी शुरुआत उन्नीस सौ बावन में हुई थी, जिसका मुख्यालय आपका नई दिल्ली में है और वर्तमान में इसका जो आपके स्वतंत्र प्रभार इसका संभाल रहे हैं वह आपका हरदीप सिंह पुरी हैं। तो आपको ये सारे फैक्ट याद रखना है। चलिए क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट पर चलते हैं। क्वेश्चन आप लोग का ट्वेंटी है कि किस मिशन का उद्देश्य चरण चरणबद्ध तरीके से शहरी बेघर लोगों को आवश्यक सेवाओं युक्त आश्रय प्रदान करना है। किस मिशन का उद्देश्य है कि चरणबद्ध तरीके से शहरी बेघर लोगों को आवश्यक सेवाओं युक्त आश्रय प्रदान करना है। तो यहाँ पर आपका जो करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए होगा, जो कि है आपका नेशनल अर्बन लिवलीहुड मिशन, ठीक है, नल्म, N U L M. Option number A यहाँ पर करेक्ट आंसर होगा। आवास और शहरी गरीबी उन्मूलन मंत्रालय के द्वारा इसकी शुरुआत की गई थी। यह जो आपका योजना है राष्ट्रीय शहरी आजीविका मिशन यानी कि नेशनल अर्बन लिवलीहुड मिशन, इसकी जो शुरुआत की गई थी आवास और शहरी गरीबी उन्मूलन मंत्रालय के द्वारा इसकी शुरुआत की गई थी, ठीक है। और दोस्तों वर्तमान इसकी जो स्वतंत्र प्रभार अभी हमने पिछले क्वेश्चन में ही देखा, हरदीप सिंह पुरी इसके स्वतंत्र प्रभार अभी इसका संभाल रहे हैं, जिसका मुख्यालय नई दिल्ली में स्थित है। तो आपको ये सारे फैक्ट याद रखना है। और ये किसके अंतर्गत कार्य करता है, तो आपका आता है एम एच यू पी ए, ठीक है, ministry of home, ministry of housing and urban affairs, ठीक है। तो आपको याद रखना है। तो दोस्तों ये रहे आज के हमारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस। I hope कि आपने सभी क्वेश्चंस को ध्यान से देखा होगा। अगर दोस्तों आपको वीडियो पसंद आया है, आपको जो आपका एक्स्ट्रा फैक्ट है वो भी बहुत अच्छे तरीके से हमने समझाने की कोशिश की है। तो दोस्तों अगर आपको वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब करना ना भूलेगा। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।